नितीज कुमार जी 18 साल से बिहार का सासन कर रहे हैं किसी माई के लाल में ये साहस नहीं है कि राइफल का नाल निकालके और राइफल लेके सड़क पर गूमें अब संथ हो गए हैं हमारे साथ है तो अपराद भागलपूर के विधायक गोपाल मंडल जो अपने बयानों के जरिये जेडियू पार्टी के खिलाफ नजर आते हैं वो क्या अब समर्थन नीलम देवी को देते वे नजर आएंगे लेकिन वो जगा चेतनानंद को जेडियू पार्टी में या कहें लोग सभाज चनाफ के मद्धे नजर मिलती होई नजर नहीं आ रही है तो क्या वो चेतनानंद नीलम देवी का साथ देते वे नजर आएंगे क्या नीलम देवी को मुंगेर सीट मिल जाएगी या पिर नहीं नमस्कार स्पिन नाइन निउस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ नास्मिन खार बिहार की मुंगेर लोकसभा सीट वो मुंगेर लोकसभा सीट जुसपर 2019 में जीत दर्च की थी जेडियूप पार्टी के ललन सिंग ने राष्टिय अध्यक्षपद पर मनुनित थे ललन सिंग लेकिन नीजी कार्णों का हवाला देते हुए राष्टिय ध्यक्षपद से इस्तीफा दे देते हैं ये कहा जाता है कि नितीश कुमार से अनबन चल रही थी इसी वज़ा सी दुबारा यहां पर 2024 के मुकाबले में देखा जाता है कि मुंगेर सीट किसे मिलेगी का ललन सिंग को या पर नीलम देवी को नीलम देवी जो बार बार दावा कर रही थी कि मुंगेर सीट उन्हें ही चाहिए वह यहां से चुनाव लड़ना चाहती है लेकिन देखने को यह मिला कि जेडियू पार्टी की तरफ से सीम नितीश कुमार ने ललन सिंग को मुंगेर सीट सौप दी नीलम देवी को नहीं द करें तो यहां पर तमाम चीजों में बदलाव होता हुआ नजर आएगा लेकिन इससे पहले ललन सिंग मुंगेर जुआ कर जंता को संबोधित करते हुए नजर आते हैं और कई बड़े बयान देते हुए दिखाई देते हैं क्या कुछ कह रहे हैं देखे जरा बुक मंत्री जी जब बुक मंत्री बने थे उसके पहले रास्ट ये जंता दल के जो नेता थे लालू प्रसाद जी लरावडी देवी जी पंदरा साल उनका सासन था मानिकपूर के लोगों को ने नोजवानों को नहीं पता होगा लेकिन जो बुजुर्ग हैं उन्होंने महस प्रूस किया होगा कोई आदमी मानिकपूर के लाके से और नदी कानी के लाके से चार बजे पांच बजे साम के बाद घर से निकलने का साहस नहीं करता था कहां कौन अन्हुनी घटना हो जाए इसका किसी को सबको अंग्देशा रहता था कोई अगर बजार हाट गया है जब तक वो घर लोटकर नहीं आता था घर के अभिवावक दर्वाजे पर बैठके उसका इंतजार करते थे ये राज था याद है ना याद है ना लालू जी और रावडी जी के राज में जो रंगदार लोग थे रास्तिय जंता दलके सकार्पियों का पिछला दोनों सिशा उता के दो राइफल इधर और दो राइफल इधर का नाल बाहर निकाल के और आगे बैठा हुआ वेक्ती डंडा भांसे हुए चलता था लोगों को आतंकित करने का काम करता था लोगों को डराने का काम करता था नितीस कुमार जी 18 साल से विहार का सासन कर रहे हैं किसी माई के ला पर लेके सड़क पर घूमें, यहनितीस कुमार जी का सुसासन है, यहनितीस कुमार जी का काम है, तो इसलिए आज फिर चुनाव है, और उस चुनाव में कुछ लोग लेके घूम रहे हैं, बिजली जल रही है, चकाचक बिजली जल रही है, और आज कुछ लोग फिर से लल्ट छेत रहने की जरूटवत है मैं आपका सांसद हूँ मुझको मुझे फिर से लितीश कुमार जी ने यहां से चुनाओ लड़ने के लिए प्रादिक्त किया है मैं आपको ये बहरुसा और विश्वास दिलाता हूँ कि जैसे पांच साल पहले मैंने जो काम किया है आगे भी पांच साल पूरे निस्था और क्यार विश्वास के साथ आपके छेत्र के विकास में गती देने का काम करूंगा एक आधमी बोल रहते नदी-कानी में नदी कानी में कुछ गड़बड़ी हुआ है उसकी भी जांच होगी आप चिंता मत करिए और गड़गड़ी करने वाले लोग का सही जगा पहुंचेंगे नितीस कुमार जी किसी को छोड़ते नहीं है हाँ एक बात जरूर है मानिये मुख मंत्री जी हम आप से आगरा करें ललन सिंग को आपने सुना उसकी बात सवाल यहां पर जो खड़े हो रहे थे उसमें यह दावा किया जा रहा है कि नीलं देवी अब ललन सिंग को चुनौतियां दे सकती है और चुनौतियां के लिए उनके पति अनन्त सिंग उनका साथ देते वे नज़र करते हुए जेल से बाहर भी नजर आते हैं और अनंत सिंग के जेल से बाहर आने के बाद तेजस्वी यादव भी चुप़ी तोड़ते हैं क्या कुछ तेजस्वी यादव कह रहे हैं देखे जरा तेजस्वी यादव कहते हैं कि जब जेल गए थे तो एक गुंडे थे लेकिन बाहर आए तो वो यहाँ पर निर्दोश हो जाते हैं यानि कि वो दावा किया जा रहा है कि यहाँ पर अनंत सिंग जो बहार आए हैं वो नितीश कुमार की पाटी की बदौलता है अशोक महतो की बात करें तो वो बड़ा कद मुंगेर सीट पर कायम करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं और मुंगेर सीट पर जो जगा नहीं बना पा रहे हैं इसलिए सवाल उट रहा है कि क्या बदलाव हो सकता है क्या मुंगेर सीट पर बदलाव यहां पर आरजेडी की तरफ से होताव नज़र आएगा क्या अलन सिंग जो अब तक दावा कर रहे हैं कि कोई भी मकाबला नहीं है क्या यह मकाबला अलन सिंग नीलम देवी के बीच में वाकई हो सकता है या नहीं कि भागेदारी यहाँ पर जो आर्जेडी से बगावत करके जेडीयु की से उपति मिल कर इस बघावत को नया रूप देते नसार आएंगगे कि आप बगावत जेडियू पार्टी से हो जाएगी नीलम देवी और उनके पती भी यहां पर उनका साथ देंगे क्योंकि मौकामा से और जीडिक विधायक रहे चुके अनंध से और हाल ही कि बात करें तो मौकामा से विधायका है नीलम देवी और जीडिके टिकेट से तो ऐस में दोहजार पच्चीस का विधान सभाज चुनाव भी नजदीक है और सवाल उठ रहे हैं कि क्या वाक्सी होती हुए नजर आएगी या फिर नहीं इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या रहा है कम सेक्षिन में जरूर बताए देखते रहे इस पे नाइन न्यूस थन्यवाद